बीए प्रथम वर्ष पेपर सेकंड के अंतर्गत आज हम नासिरा शर्मा की पांचवा बेटा कहानी की समीक्षा करेंगे। नासिरा शर्मा हिंदी साहित्य में कथा साहित्य के क्षेत्र में एक बहुत ही जाना पहचाना नाम है। इनके जो कहानी संग्रह है, जिंदे मुहावरे, सात नंदिया, एक समंदर, सामी कागज़, पत्थर गली, संगसार, इब्ने मरियम, ये बहुत प्रसिद्ध इनके कहानी संग्रह हैं और इनकी कहानियों में समाज के समक्ष एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह हमारे सामने वह छोड़ करके जाती है। पाठ्य पुस्तक में जो उनकी कहानी है, पांचवा बेटा, वह चरित्र चित्रण के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखती है परीक्षा में। यह एक मार्मिक कहानी है जिसमें अमतुल नामक जो स्त्री है उसकी पीड़ा का एक व्यथा का मार्मिक अंकन नासिरा शर्मा के द्वारा किया गया है। उसके चार चार बेटे हैं, मगर वे सभी उसको छोड़ करके अपने अपने परिवार के साथ दूसरे शहरों में नौकरी करने के लिए चले जाते हैं। वे हर माह खर्चा तो ज़रूर भेजते हैं, किंतु जो एक अकेलापन, जो एक व्यथा, पीड़ा और एकांकीपन जो उसकी, उनकी माँ भोगती है, उसको सहारा देने के लिए कोई भी बेटा उसके पास नहीं है। और यह कहानी उसी कारण से इम अमतुल के आसपास ही पूरी तरीके से इर्द गिर्द घिरी रहती है, क्योंकि वह घर में अकेली रहती है और स्थिति को भांप कर उसके दिल में कभी ऐसी हुक उठती है कि चार पहाड़ से लड़के जनकर भी उसे सुख कौन सा मिला है। उसके द्वारा महीने में भेजे मनी ऑर्डर का क्या वह उसका अकेलापन दूर कर सकता है? इन्हीं भावनाओं के बीच में उसके पड़ोस में रहने वाला सुलाखी नाम का जो व्यक्ति है, वह उसके समस्त सुख दर्द, दुख दर्द, आत्मीय और उसकी पीड़ा को समझता है और वह अमतुल की आत्मीयता से उसके संबंध स्थापित होते हैं और उसी भाव से वह उसको मौसी कहता है। और इस कहानी में मुख्य बात हमारे सामने जो व्यक्त की गई है वह अमतुल की व्यवस्थापूर्ण भावनाएँ पूरी तरीके से व्यक्त होती है। कहने को तो जो चार बेटे जन करके उसने पाला पोसा और शहर में नौकरी करने के लिए चले गए, इस कहानी में जो सुलाखी है वह न केवल अमतुल को सम्मान देता है, उसे मौसी कहता है, बल्कि हर सुख दुख में उसके आड़े आता है। और कहानी का जो कथानक है मूल रूप से इस तथ्य पर निर्भर करता है कि जो रिश्ते होते हैं वह केवल खून के नहीं होते हैं, मानवीय संवेदना बिना खून के रिश्तों में भी उससे ज़्यादा मौजूद रहती है और यह एक आत्मीयतापूर्ण एक ऐसा रिश्ता होता है जिसमें खून का रिश्ता न होते हुए भी दोनों परस्पर एक दूसरे के साथ घुल जाते हैं और खून के रिश्ते से भी वो बड़ा रिश्ता, दिल का रिश्ता जो होता है वह कहलाने लग जाता है। अकेली अमतुल मोहर्रम के त्यौहार पर हमेशा ही जूझती रहती थी। मौसम की प्रतिकूलताओं से वह जूझती रहती है और उसके समक्ष जो एक बड़ी समस्या है कि मुहर्रम आने पर भी उसके मन में यह हमेशा ख्याल आता था कि इमाम बाड़े और दालान की जो छत थी उसको पक्की कैसे करवाए। यह बार बार उसके मन में यह व्यथा और पीड़ा उसके दिल में घुमड़ने लगती थी और इस काम के लिए उसने रहमान का पता लगवाया। उस समय कुंवर साहब के यहाँ ठेके पर चुनाई का जो काम कर रहा था उसे फुर्सत नहीं थी। उसके कथन को सुनकर अमतुल की जो व्यथा है वह क्रोध के रूप में मुंडेर पर बैठे काम काम करते कुएँ पर फूट पड़ी और आव देखा न था उसने पैर की जूती निकाल ज़ोर से उस कुएँ पर निशाना साधते हुए कह दिया, चल मर कमबख्त। तो यह जो तथ्य है कि बेसुरे राग अलापने की मेरी ही मुंडेर मिली, यह तथ्य उसकी व्यथा को व्यक्त करने वाला है कि यदि उसके बेटे उसके पास मौजूद होते तो उसे इस समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। रहमान के द्वारा काम न कर पाने और अमतुल के मन में जो बेबसी का भाव है ना, उसके कारण से उसके दिल में आता है कि चार पहाड़ जैसे लड़के जनकर भी उसे कौन सा सुख मिला है। किसी भी लड़के को न माँ की फिक्र है, न दीन, न मजहब, बस केवल उन्हें अपने पैसे, नौकरी की फिक्र है और महीने में मनी ऑर्डर से क्या मेरा अकेलापन दूर हो सकता है। यह कथन इस कहानी की मार्मिकता को हमारे सामने व्यक्त करता है। मनुष्य की जो एक प्रमुख स्थान होता है वह है उसकी शून्यता को भरने का, जो पूरी तरीके से इस कहानी में हमें खालीपन दिखाई देता है अमतुल का। इतनी मूसलाधार बारिश जो होती है और इमाम बाड़े को खोलकर देखने की उसकी हिम्मत तक नहीं होती है कि बारिश की बूंदें इमाम खाड़े के अंदर दाखिल हुई है नहीं। आखिरकार सुलाखी के द्वारा तिरपाल डालने से जो पूर्वजों की परंपरा जो चली आ रही थी, है ना, उस पर वह पूरी तरीके से उसकी व्यथा को दूर करने का प्रयास करता है। दिल के रिश्ते के आधार पर अमतुल सुला, सुलाखी को अपना पांचवा बेटा ही मानने लग जाती है और यही पांचवा बेटा इस कहानी के शीर्षक के सार्थकता को हमारे सामने स्पष्ट करता है। जब उसके बीमार होने के संबंध में सुनती है तो वह खाना छोड़ करके उसे देखने चली जाती है और अपने साथ लाकर खाक की पुड़िया निकालकर उसे चुटकी भर खाक निकाल कर सुलाखी के माथे और सीने पर लगाकर हम उसकी सलामती की दुआ चाहती है। और इस तथ्य से स्पष्ट हो जाता है कि जो मनोवेदना एक मनुष्य के हृदय में व्याप्त होती है, जिसके आधार पर कह सकते हैं कि खून के रिश्ते के आधार पर चार बेटे काम काम ना आकर जब पांचवा बेटा जिस ढंग से उससे रिश्ता स्थापित करता है, वह रिश्ता अमतुल भी वही कायम रखती है। और चरित्र चित्रण के दृष्टिकोण से यह कहानी इसी कारण से एक सफल कहानी मानी जा सकती है। क्योंकि इस कहानी में मुख्य जो बात है वह अमतुल की पीड़ा, व्यथा और वेदना को उजागर करना नासिरा शर्मा का प्रमुख उद्देश्य रहा है। अन्य जो सहायक पात्र हैं उनका चरित्रांकन भी उसी रूप में आया है कि अमतुल की वह सांकेतिक सूचना ही करते हैं कि किस तरह उसकी पीड़ा को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से वह उजागर करते हैं और उसका शमन भी करते हैं। कहानी में पूरी कहानी आत्मकथात्मक शैली में हम मान सकते हैं, जिसमें संवाद योजना भी पात्र के व्यक्तित्व को उजागर करने वाले ही हैं। तो पूरी कहानी जहाँ तक हमें नज़र आती है वह वह चरित्र चित्रण के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। लेखिका का मूल जो उद्देश्य है वह अमतुल की मनोदशा को ही व्यक्त करना है, उसकी पीड़ा व्यथा को व्यक्त करना। कहानी में कथात्मक अनुकूलता, स्वाभाविकता और यथार्थ पूरी तरीके से हमारे सामने आता है। कुल मिलाकर कहानी जो एक इमामबाड़े में जो उत्सव हमेशा जो आयोजित होता है, रह रहकर अमतुल के मन में उसको ठीक कराने के प्रति जो एक भावना है और उस भावना को जो दिल के रिश्ते के आधार पर सुलाखी नाम के व्यक्ति के द्वारा दूर की जाती है और वही इस कहानी की संवेदना को हमारे सामने उजागर करती है। संवाद योजना के दृष्टिकोण से भी यह कहानी एक सफल कहानी है, जिसमें पात्रों के चरित्र पर प्रकाश डालता है और कहानी के कथानक उसके उद्देश्य को भी व्यक्त करते हैं। उक्त कहानी में कलात्मकता के दृष्टिकोण से भी देखें तो शिल्प और भाषा के दृष्टिकोण से भी यह कहानी बहुत समृद्ध कहानी मानी जा सकती है। यह कहानी के पात्र अधिकांश तो मुस्लिम ही हैं और पूरा कहानी का जो कथानक है, उसकी जो भाषा है, वह उस परिवेश में, मुस्लिम परिवेश और उसकी भाषा उर्दू में ही परिवेश में हमारे सामने प्रकट हो रही है। और लेकिन जो लाक्षणिकता और संकेतात्मकता कहानी में जो कहानी लेखिका के द्वारा दिए गए हैं, उससे कहानी बहुत प्रभावी हो जाती है। उदाहरण के रूप में कई ऐसे प्रतीक, कई ऐसे जो लक्षणा के संबंध में प्रयोग हैं, वह इस कहानी में हमारे सामने बहुत ही उत्कृष्ट रूप में आए हैं। जैसे उदाहरण के रूप में जैसे कुछ पंक्तियाँ इस कहानी की जैसे हम देखें तो हुसैन के नाम पे जानू पीट पीट कर रोती और वह सब कुछ आंसुओं में बहा देती, जो साल भर से अंधा कुआ समझ अपने दिल में डालती रहती थी। गरीब का बेटा जल्द ही रोटी खाना सीख गया। ऐसी ही पंक्तियाँ हैं जो कहानी में प्रतीकात्मक शैली को प्रकट करती हैं। कहानी में इस कहानी में जो अमतुल की एकांकीपन की पीड़ा है, उसको व्यक्त करना ही लेखिका का प्रमुख उद्देश्य है, जिसमें उसने शब्दावली का जो प्रयोग किया है वह सामान्यतः उर्दू और अरबी भाषा की शब्दावली का अधिक उसमें प्रयोग हुआ है। अधिकांश जो शब्द हैं वह इसी रूप में हमारे सामने आते हैं। नसीब, पानदान, नोहा, मातम, कफगीर, खामोशी, ख्याल, हुक, गुसलखाना, बदन, ये सारे के सारे जो शब्द हैं वह उर्दू शब्दावली से लिए गए हैं। कुछ स्थानों पर थोड़े बहुत अंग्रेजी शब्दावली का प्रयोग भी हमारे सामने आए। कुल मिलाकर यह कहानी अत्यंत एक सशक्त और मार्मिक कहानी है, जिसमें यथार्थ की पीड़ा को एक व्यक्त किया गया है कहानी की पात्र अमतुल के माध्यम से, और कहानी पाठक की भावनाओं और संवेदनाओं को उजागर करने, उसको कुरेदने में पूरी तरीके से समर्थ रहती है।